फोटो का बेग्राउंड चेंज करने के लिए पहले तो क्रोम में जाएंगे क्रोम में जाएने के बाद चर्स में लिखेंगे फोटो बेग्राउंड चेंज लिखने के बाद आपके सामने तीन वेबसाइट आएगी उसमेंसे आपको mobileör screen की तरफ जो website को दिखाया गया है उससे आप tap किजिए उसके उपर tap करने के बाद थोड़े देर में आपको website खूलेगी उसमें आपको दिखाया कि photo upload किजिए और उससे टेब करके आपको photo upload कर देनी है जिस भी photo का आपको background को remove करना है मेरे मोबाइल की स्कीन की तरफ देखिए फोटो सिलेक्ट किजिए और फोटो का बेग्राउंड 0.5 सेकंड में रिमूव हो जाएगा और फोटो को डाउनलोड करने के लिए पहले तो डाउनलोड पे टैप किजिए और टैप करने के बाद आपको साइन अप करने के लिए कहेगा तो आप अपने जीमेल पर साइन अप कर दीजिए और डाउनलोड पर क्लिक केजिए और आपकी फोटो HD क्वालिटी में डाउनलोड हो जाएगी फोटो के एडिटिंग के बारे में तो आप मुझे में कॉमेट में लिखे में उस पर भी वीडियो बना दूंगा और मुझे बहुत सपोर्ट की जरूरत है अभी अभी मैंने नया चैनल स्टार्ट कप किया है इसलिए मुझे सपोर्ट कीजिए इस वेबसाइड में आपको फोटो का बेग्राउंड भी रिमुव कर सकते हैं और बेग्राउंड चैंज भी कर सकते हैं जैसे मेरे फोटो में मैंने किया है देखिए मोबाल की स्कीन पर और इसमें ज्यादा से ज्यादा बेग्राउंड को रिमूव करने के लिए ही यूज किजिए ये वेबसाइड फ्री है और आप से कुछ भी पैसे नहीं लेगी आपके सामने अलग-अलग कलर दिखाएं गे जो आपको चाहिए वह कलर का बेग्राउंड आप सिलेप किजिए सिलेप करने के बाद आप मोबाइल में की श्कीन की तरफ देखिए उसमें आपको बेग्राउंड चैन्ज का भी ओप्सेन आता है और नए बेक्ग्रांड फ्री में आपको फोटो के पीछे लगाई जाते है इस वेबसाइट से जैसे मेरी फोटो पे मैंने ये कलर वाड़ा लगाया है और आपको डाउनलोड पे टैप करने के बाद आपको गुगल में साइन अप करने को कहेगा तो आप साइन अप करने के बाद आपका फोटो फ्री में डाउनलोड हो जाएगा थैंक यू फोर वाचिंग मा विडियो